नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रुकसार खान और आप देख रहे हैं टीवी इंडिया टीन आईए रुक करते हैं आज की कुछ खास ख़बरों की और बाराबंकी सिरॉली गौसपुर छेतर के अंतरगत ग्राम कस्वा किंतुर में 11,000 वोल्टेज बिजली का गिरा तार दे रहा है मौत को दावत आपको बताते चलें सिरॉली गोस्पुर्चेतर के अंतरगत ग्राम कस्वा किंतुर में आईटी आई कालेज के पास 11,000 वोल्टेज बिजली का तार काफी नजदीक होने के कारण पेड़ पर रखा हुआ है 2011-2020 को जैसी बिजली आई आग की लंबी लंबी लपने और तार के जलने की आवाज आते देख लोगों को पसी ने छूट गए ये घटना उस समय की है जब किसान अपने अपने खेतों की तरफ जा रहे थे आचानक तार के जलने की आवाज सुनी तो मौके पर मौझूद अली हैदर महबूब आलम सादाब आलम और एल्बम से इसकी जानकारी टीवी इंडिया 18 ने लोगों से ली तो वहाँ पर मौझूद लोगों ने बताया कि ये तार काफी दिनों से पेड़ पर रखा हुआ है टाया नहीं गया तो जल्द ही कोई बड़ी घटना घट सकती है ऐसे वक्त में बिजली वभाग की टीम को आकर इस समस्या का समाधान करना चाहिए मारावंकी से एक कैमरामैन महम्मद आमीर के साथ बीरोचीफ हसान रजा की खास रिपोर्ट